रोज की तरह एक स्वस्थ व्यक्ति घर से निकलता है, वो ट्रेन लेता है, आफिस जाता है और वहाँ वो करोना वाइरिस से इंफेक्ट हो जाता है, पर उसे तुरंट बिमारी का एहसास नहीं होता और शायद काफी दिन तक ना हो, तो फिर वो फुटबॉल मैच भी देखने में इनफेक्ट कर देता है, उन में से जैदा तर लोगों को हलका इनफेक्शन ही होगा, लेकिन उन में से किसी एक को इनफेक्शन की गंबीरता के कारण हॉस्पितल ले जाने की जरूरत पढ़ सकती है, पर वो पहले तीन इनफेक्टेड लोग, जिनμεे बिमारी के लक्षन नहीं दिखे थे वो फिर बाहर चले जाते हैं, वो ट्रेन पकड़ते हैं, ओफिस जाते हैं और फिर काम के बाद बाहर घूमने जाते हैं और इस तोरान वो कई और लोगों को इंफेक्ट कर जाते हैं, जिन में से 20 प्रतिश्रत को हॉस्पिटल जाने की जरूरत पड़ेगी। कुछी समय में इस वज़ा हॉस्पिटल जाने वालों की संख्या बढ़ जाएगी, और फिर हॉस्पिटल भर जाने के कारण देश में संकट का आरम्भ होगा। करोना वाइलस के गंभीर मरीजों का समय पर इलाज नहीं हो पाएगा और उन में से कुछ जो बचाए जा सकते थे वो मर जाएंगे। यही सब दक्षन कुरिया, इरान और इटली में हुआ जहां दो हफ़ते के भीतर बीमारों की संख्या सौ से पांच हजार के भी उपर पहुँच गए। सेंख्डों की मृत्य हुई क्योंकि वो हॉस्पिटल में बढ़ती नहीं हो पाए। गंभीर मरीजों की बढ़ती संख्या के असली जिम्मदार वो लोग हैं जिन्हें बिमारी के लक्षन महसूस नहीं हुए पर वो अंजाने में बिमारी फैलाते गए। जिसका मतलब ये है कि जो लोग इन व्यर्थ मृत्यों से बचाने के लिए सबसे ज्यादा कर सकते थे वो ये लोग हैं। कि हम सब करोना वाइरस के फैलाव को धीमा करने के लिए आपको ऐसा बरताव करना पड़ेगा जैसे कि आप खुद वाइरस से पीड़े थें। सारवजनिक पारिवाहन, ओफिस, भीड़ वाली जगाएं और यहां तक की छोटी सी छोटी सभाओं से भी दूर रहें। ताकि आप खुद वाइरस से बचे रहें और उसके फैलाव को सीमित रखें। इसे कहते हैं सोशल डिस्टिंसिंग। अगर हम में से ज्यादा से ज्यादा लोग सोशल डिस्टिंसिंग के अभ्यास में लग जाएं तो वाइरस के फैलने की गती काफी हद तक धीमी हो सकती है। कुछ समय बाद कई लोग फिर भी वाइरस से इंफेक्ट होंगे लेकिन दिन बदिन गंभीर केसिस कम होते रहेंगे जिससे की स्वास्ते सुविधाओं पर बोज असेहनिये नहीं होगा और इस वज़ा कम लोगों की मृत्य होगी। करोना वाइरस महामारी के ये दो पारद रिश्या हैं पर ये वाला संभव सिर्फ तब ही है अगर सब लोग अपनी जिम्मेदारी निबाएं और इसलिए एक्सपर्ट्स जंता से आगरे करते हैं कि वो ज्यादा से ज्यादा घर पर रहें और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए करोना वाइरस का फैलाव कम करें